हेलो एवरीवन, आज हम करने वाले हैं क्लास सिक्स की जो आपकी social science की न्यू बुक है उसका chapter number ten grassroots of democracy, जिसका पार्ट वन हम करने वाले हैं। तो इसमें जो है हमने पढ़ा था कि जो भी Governance होती है उसके तीन जो हैं रूल्स होते हैं या फिर तीन अलग अलग पार्ट्स उनके डिवाइड होते हैं, जिसमें से एक था एग्जीक्यूटिव, जो लॉ वगैरह बनाए जाते हैं एग्जीक्यूटिव के बारे में। सो एग्जीक्यूटिव कौन होता है? जो उन्हें एग्जीक्यूट करता है, वो जो लॉ बनाए जाते हैं उनको। और सेंट्रल गवर्नमेंट में वो होता है प्रेसिडेंट और स्टेट गवर्नमेंट में वो होता है गवर्नर। तो अब एग्जीक्यूटिव ये सब हमने पढ़ा था, अब पढ़ेंगे हम प्रेसिडेंट के बारे में। वो कौन थे? Doctor A P J Abdul Kalam. Born in a humble family in Rameswaram, Tamil Nadu in 1931, Doctor A P J Abdul Kalam was a renowned scientist, nicknamed the Missile Man of India. तो इन्हें क्या बोला जाता था? Missile Man of India. For his crucial role in the development of India space programme. क्यों बोला जाता था? क्योंकि इन्होंने जो इंडिया का स्पेस प्रोग्राम था उसमें अपना एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। मिसाइल प्रोग्राम जो थे वो एंड द न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज, तो इन सब में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था, इसीलिए इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता था। Doctor Abdul Kalam served as the eleventh president of India from 2002 to 2007. Despite his high status, he remained deeply connected to the people. मतलब प्रेसिडेंट थे लेकिन फिर भी वो लोगों से हमेशा कनेक्टेड रहते थे। And the youth in particular through his passion for good education and innovation. और सबसे ज़्यादा यूथ से, क्योंकि एजुकेशन और इनोवेशन के लिए ये हमेशा से ही अच्छा देखते थे कि क्या चीज़ें हम इसमें और कर सकते हैं। He inspired millions with his humanity, dedication to social causes and commitment to the nation. और जैसे इनकी आ, मतलब आ, जैसे इनका कैरेक्टर था, ह्यूमैनिटी थी, डेडिकेशन था अपने काम को लेकर, इसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं क्या हुए हैं, मोटिवेट भी हुए हैं, इंस्पायर हुए हैं। He tirelessly encouraged young Indians to dream big and work hard to achieve their goals. इसने हमेशा ही जो यूथ है इंडिया का, उन्हें जो है हमेशा ही मोटिवेट किया है कि वो अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं, जस्ट उन्हें मेहनत करनी है। Doctor Kalam showed that even though his position as a president of India was nominal, कि उनकी जो पोजीशन है वो नॉमिनल है as a president, he could play an important role impacting countless lives. लेकिन वो जो है अपने खुद की वजह से भी एक जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों की लाइफ में वो चेंजेस ला सकते हैं। अब उनके कुछ जो फ्यू लाइन हैं वो हम पढ़ने वाले हैं। Look at the sky, we are not alone, the whole universe is friendly to us. हम अकेले नहीं हैं, सारा वर्ल्ड ही हमारा, यूनिवर्स ही हमारा दोस्त है। And Conspire only to give the best to choose who dream and work. और सबको ही बेस्ट मिलेगा जो काम करेगा, जो ड्रीम करेगा। जो जब तक आप ड्रीम नहीं करोगे, किसी चीज़ के बारे में सोचोगे नहीं, सपने नहीं लोगे, तो वो चीज़ आप मतलब जब तक आपने सोचा ही नहीं तो आप उसके लिए मेहनत कैसे करोगे। तो सबसे पहले सपने देखना है, देन उन सपनों को पूरा करने के लिए मेहनत भी उतनी ही करनी है। To succeed in your mission you must have single minded devotion to your goal. अगर आपको अपने मिशन में कामयाब होना है, आपको अपना ड्रीम अचीव करना है, तो आपको सिर्फ उसी की तरफ देखना है। If you fail never give up. अगर आप फेल हुए तो गिव अप नहीं करना, because fail means first attempt in learning. पहला अटेम्प्ट है वो सीखने का। अगर आप फेल हो गए तो इसका मतलब ये नहीं कि आप फेल हो गए अब आप आगे कुछ नहीं कर सकते, नो। इसका मतलब है कि आपने सीखने का जो पहला स्टेप था वो ले लिया। अब आपने उस जब आप फेल हुए तो आपने कुछ ना कुछ नई चीज़ सीखी। अब दूसरी टाइम जब आप ट्राई करोगे तो आप वो गलती फिर से नहीं करोगे। End is not the end, और एंड एंड नहीं है। In fact end means efforts never dies. End का मीन है कि एफर्ट कभी भी डाई नहीं होते हैं। आप हमेशा जो है जितनी बार एफर्ट करोगे उतनी बार आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। If you get no as an answer, अगर आपको नो एज एन आंसर मिल रहा है, remember no means next opportunity, मतलब कुछ ना कुछ तो आगे दूसरी अपॉर्चुनिटी हमारे लिए वेट कर रही है। So let's be positive. Dream is not that which you see while sleeping. Dream वो नहीं है जिसमें जो आप सोते हुए दे-, देखते हो। It is something that does not let you sleep. ये वो है जो आपको सोने ही ना दे, कि आपको इतनी मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे ये चीज़ चाहिए, तो आप मेहनत करोगे तो क्या होगे, सोना तक भूल जाओगे। तो ड्रीम वो नहीं है जिसे आप सोते हुए देखते हो, ड्रीम वो है जो आपको सोने नहीं देता है। If four things are followed, अगर चार चीज़ें फॉलो की जाए, having a great aim, acquiring knowledge, hard work and perseverance, then anything can be achieved. अगर ये चार चीज़ें आप फॉलो करोगे तो कुछ भी मिल सकता है। Now democracy, you may have notice that we earlier mention representative of the people. हमने पहले क्या बोला था, representative of the people. This is one of the foundation stone of the system of governance adopted by the most countries of the world. ये जो है एक वो फाउंडेशन स्टोन है, यानी कि वो स्टार्टिंग पॉइंट है जिसको बहुत सारी कंट्रीज ने अपनी एज अ गवर्नमेंट सिस्टम में लेकर आए हैं, जिसे क्या बोला जाता है, democracy. The word democracy comes from the from two Greek words, demos means people and kratos means rule और power. So democracy literally mean the rule of the people, यानी कि लोगों का रूल, ठीक है, उनके ऊपर कोई इंसान है वो रूल नहीं कर रहा, लोगों की बातों को मानकर देन उसके अकॉर्डिंग आपको सारे डिसीजंस लेने हैं। But can all people actually rules, क्या सब लोग एक साथ रूल कर सकते हैं? सो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। It is clearly not possible. Imagine there is a problem that your class wants to bring to the attention to your school principal, कि कोई प्रॉब्लम है जिसको आपकी क्लास जो स्कूल प्रिंसिपल के पास लेकर जाना चाहती है। Maybe there is something wrong with the classroom, maybe हो सकता है कि क्लासरूम में कुछ गलत है, जैसे कि कुछ फैन वगैरह वर्क नहीं कर रहा है या ऐसी कोई भी चीज़। और विद द स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर या स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई प्रॉब्लम है।
और perhaps you would like to propose a certain date for field trip, या फिर आप कोई फील्ड ट्रिप पे जाना चाहते हो, टीचर को बताना चाहते हैं कि ये हम कर सकते हैं। Will the entire class go to the principal? तो क्या पूरी की पूरी क्लास प्रिंसिपल के पास जाएगी? It would clearly not be practical. तो ये बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं है। In many school classes have a class monitor और क्लास रिप्रेजेंटेटिव। तो स्कूल्स में क्या होता है, जब क्लासेस होती हैं तो हर क्लास में क्लास मॉनिटर होता है या फिर रिप्रेजेंटेटिव होता है। Whom the whole class elected, जिसको सारी क्लास मिलकर चूज करती है कि ये हमारा क्लास मॉनिटर बनेगा। Even if there is none, one representative can be selected for this specific purpose. For example, किसी क्लास में ऐसा कि मॉनिटर है ही नहीं, फिर भी क्या होगा, एक या दो बच्चों को चूज़ किया जाएगा कि तुम जाकर वहाँ पे अपनी क्लास को रिप्रेजेंट करोगे, सर को बताओगे जो भी प्रॉब्लम है आपके प्रिंसिपल को, ठीक है। It will be enough to send the representative to the principal. तो मतलब एक रिप्रेजेंटेटिव भेजना ज़्यादा अच्छा है इंस्टेड ऑफ पूरी क्लास वहाँ पर जाना। It is the same principle at the state और नेशनल लेवल। ये जो है सेम प्रिंसिपल है स्टेट और नेशनल लेवल का थ्रू इलेक्शंस। जो इलेक्शन में होता है, people vote for representative. People जो है अपने जो भी लोग होते हैं वो अपने जो उन्हें सही लगता है कि ये इंसान सही है उसको वोट करते हैं। Who will be elected member of their respective assemblies. जो मेंबर होता है इलेक्टिव, मतलब लोगों का एक, अ, अ, मेंबर बन जाता है वहाँ पर असेंबली में जाकर। दे आर जनरली कॉल्ड, इन्हें क्या बोला जाता है, member of legislative assembly, legislative assembly के मेंबर। और या तो एमएलए होते हैं, स्टेट लेवल पर एमएलए बोला जाता है, और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिन्हें एमपी बोला जाता है द नेशनल लेवल, ठीक है। दो होते हैं एमएलए स्टेट लेवल पर और MA sorry MP member of parliament at the national level. All these members discuss laws, problem and solution in the assemblies and through the dialogues and debate try to convince each other whenever there are different opinions. तो ये लोग क्या करते हैं, जो भी असेंबली होती है, जो भी एक रूम होता है जहाँ पर ये सब जाते हैं, वहाँ ये सब लोग बैठते हैं और अपनी प्रॉब्लम को बताते हैं, जो लॉ हैं उनको डिस्कस करते हैं और उसके सॉल्यूशन जो है फाइंड आउट करते हैं। कई बार जो है एक दूसरे के अपोजिट उनके जो है व्यूज़ होते हैं कि ऐसा होना चाहिए, दूसरा बोलेगा ऐसा होना चाहिए, तो वहाँ पर डिबेट होती है, डिस्कशन होता है, देन उसके बाद में वो अपना आंसर फाइंड आउट करते हैं कि हम इस तरह से ये काम कर सकते हैं। Like any modern democracy, therefore India is a representative democracy. तो बाकी देशों की तरह ही इंडिया भी क्या है, एक डेमोक्रेसी, क्रेटिक स्टेट है, सॉरी कंट्री है। It is also the world's largest democracy, और सबसे दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है ये, with some 970 million voters in 2024। तो अभी कितने वोटर्स हैं यहाँ पर, 970 मिलियन।
In principle, all Indian citizen above the age of 18 have the right to participate in these elections. तो जो भी अबव 80 इयर्स होता है वो वोट कर सकता है, उसके पास ये राइट होता है। Imagine that your class is planning to go for a picnic. For example आपकी क्लास में जो है, बोला गया है कि पिकनिक पर जाना है। There are two possible places, A और बी, दो प्लेसेस है, एक ए है एक बी है, दो जगह आपको बताई गई, एक तो ये जगह पर जाना है और एक ये जगह पर। The class discuss the pros and cons, distance, time, cost, availability of basic facilities etcetera. तो दोनों जगह पर क्या होगा, क्लास को ही डिसाइड करना है कि कहाँ जाओगे, ए वाली प्लेस पर जाओगे या बी वाली प्लेस पर जाओगे। सो, दोनों चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी कि अगर आपको स्कूल से जाना है तो कौन सा आपसे ज़्यादा दूर है, ठीक है, कौन सा आपके पास में है, टाइम किस में ज़्यादा लगेगा, वापस आने में क्या होगा, वहाँ पर क्या हमें सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी या फिर नहीं मिलेंगी, सब चीज़ें जो हैं वहाँ पर चेक करेंगे। It become difficult to arrive at a decision, तो डिफिकल्ट हो जाएगा डिसीजन पर पहुँचना। So your teacher decide that voting can solve the problem. So आपके टीचर बता सकते हैं वोटिंग से कि हम वोटिंग करते हैं, जिसके वोट ज़्यादा होंगे ए प्लेस के होंगे तो ए पर जाएंगे और बी प्लेस के ज़्यादा होंगे तो बी पर जाएंगे। The number of student in favour of place raise their hand, तो जो ए के हैंड में है, जो ए पे जाना चाहते हैं तो वो अपने हाथ ऊपर करो। Then number of student in favour of place B, और जो बी प्लेस पर जाना चाहते हैं वो अपने हैंड रेज करो। The decision is taken by whichever option get a larger number of raise hand. तो कैसे ले सकते हैं, अगर ए वाले नंबर ज़्यादा हैं तो ए पे जाएंगे और बी वाले नंबर ज़्यादा हैं तो बी पर जाएंगे। This process is called voting. इसे के क्या बोला जाता है, voting. This is a case of direct democracy. ये क्या है, केस है डायरेक्ट डेमोक्रेसी का, where every student opinion was taken to finalise the place, जहां पर हर एक बच्चे का ओपिनियन वहां लिया गया, जो ए पर जाने वाले भी थे और जो बी पर, ओपिनियन सबका लिया गया, लेकिन जहां पर मतलब जिसकी वैल्यू ज़्यादा थी, जिसकी वोटिंग ज़्यादा थी, वहां पर वो लोग गए। तो ये हो गया direct democracy. The term grassroot democracy refers to a system that enable and encourage the participation of ordinary citizen. तो Grassroots Democracy क्या है, जिसमें जो ऑर्डिनरी मतलब जो नॉर्मल लोग हैं, जिन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा कौन बन रहा है कौन नहीं, मतलब कुछ ऐसे भी होते कि हमें अपना काम करना है, हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा ना हमें वोटिंग करनी है, उन लोगों को भी एनकरेज करना है पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेशन के लिए कि वोटिंग करनी है। The base of the pyramid we saw in figure 10.4 on page number 155. In such a system, the citizen can have a say in decision which affect them. So, वो जो सिटीज़न है वो क्या करेंगे, ऐसे डिसीजन लेंगे जो उनको अफेक्ट करेंगे, या ऐसा मतलब वो ही बेसिक है, वो जो डिसीजन लेंगे उसी के अकॉर्डिंग तो सारी चीज़ें उसके बाद में फॉलो होंगी। अब नेक्स्ट चैप्टर में जो है हम इंडियन डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट टू चैप्टर में और बाकी की क्लासेस में। Before me we move on, यहाँ पर कुछ आपको जो है टर्म्स दी गई हैं।
यानी कि आपका जो समराइज यहाँ पर दिया गया समरी है। No country can run without governance and government government कोई भी कंट्री गवर्नेंस और गवर्नमेंट के बिना नहीं चल सकती। A modern government has three organ, तीन ऑर्गन होते हैं, legislative, executive and judiciary, which need to work together, जिनको एक साथ काम करना है। The Indian government function at three level, तीन लेवल होते हैं, सेंटर, स्टेट, सेंटर और नेशनल जिसे बोला जाता है, state and local. Democracy is the overall framework for this system. Democracy जो है ओवरऑल फ्रेमवर्क है दिस सिस्टम का, and it function through elected representative. और ये कैसे काम करता है, जो आपने रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव जो आपने अपने लिए इलेक्ट किए हैं, चुने हैं कि ये मेरी तरफ से बोलेंगे या ये हमारे हेड हैं, ये जैसे बोलेंगे वैसे हम करेंगे। Both at the state and national level, दोनों ही पर, नेशनल लेवल पर भी और स्टेट लेवल पर भी रिप्रेजेंटेटिव चुने जाते हैं। इसके बाद आते हैं आपके क्वेश्चन आंसर। सो, अब कर लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the meaning of democracy. Democracy का मतलब क्या है and what is the difference between the direct democracy and representative democracy. So democracy is the system of government where the people have the power to govern either directly और थ्रू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। तो डेमोक्रेसी एक सिस्टम होता है जिसमें क्या होता है, गवर्नमेंट को पावर देते हैं लोग, वो डायरेक्टली भी हो सकता है या फिर अपना एक जो है इलेक्टेड, मतलब किसी एक को जो है चुनते हैं एक इंसान को रिप्रेजेंटेटिव के रूप में, एंड then वो गवर्नमेंट में जाकर उनकी बात बताता है। The word word come from the Greek word demos, जिसका मीनिंग होता है people, and kratos meaning rule और power. Thus democracy mean rule of the people, कि लोगों का रूल। डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या होती है, involves every citizen in the decision making process as seen in small communities और ग्रुप। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी में होता है हर एक सिटीजन को जो है डिसीजन मेकिंग के लिए पूछा जाता है, उनकी राय ली जाती है कि क्या है क्या नहीं। जैसे क्लास में देखा था, दो प्लेसेस बताई कि हम दो प्लेसेस पे जाएँगे तो कौन से पे ज़्यादा लोग जाना चाहते हैं उसके फेवर में, लेकिन पूछा तो सबसे गया ना, सबसे उसका डिसीजन लिया गया उनका। तो ये मोस्टली कहाँ पर होती है, डायरेक्टली छोटे ग्रुप्स में या कम्युनिटीज़ में, where all the people vote on issue directly, जहाँ पे वो डायरेक्टली वोट देते हैं उस इशू के लिए। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्या होती है, involve citizen electing representative who make decision on their behalf. इसमें क्या होता है, एक इंसान को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाकर जो है भेजा जाता है गवर्नमेंट में, एंड then वो उनके बिहाफ में उनके काम करता है, उनकी बातें बताता है, उनकी प्रॉब्लम्स बताता है। Like electing member of parliament और स्टेट असेंबलीज, जैसे कि क्लास में क्लास मॉनिटर को इलेक्ट किया जाता है कि अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो प्रिंसिपल के पास वो बताएँगे।
Next है recall the three organs of the government and what are their different roles. तो थ्री ऑर्गन कौन कौन से थे? लेजिस्लेटिव, अब ये क्या है? रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग लॉज, ये रोल जो भी लॉज हैं वो बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। In India this include the parliament at the national level and the legislative assembly at the state level. तो ये दोनों मिलकर ही रूल बनाते हैं। देन आता है एग्जीक्यूटिव, अब ये क्या करेंगे? रिस्पॉन्सिबल होंगे इम्प्लीमेंट करने के लिए एनफोर्सिंग लॉ। लॉ को इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे, तो ये है executive. This include the president, इसमें president, prime minister, chief ministers and various officials of minister, ये सब इसके अंदर आते हैं। जुडिशरी, अब ये क्या है? Responsible for interpreting laws and ensuring justice. जो भी लॉ आए हैं उनके बारे में जानना, मतलब उनकी सारी जानकारी वगैरह रखना एंड then उनके अकॉर्डिंग इंश्योर करना कि जस्टिस हुआ है या नहीं। This include the courts at various level, और ये जो है अलग अलग कोर्ट करते हैं वेरियस लेवल पे, जैसे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है why do we need three tiers of government. हमें तीन टायर क्यों चाहिए गवर्नमेंट के? So the three tiers of government, central, state and local, are necessary to effectively govern a large और डाइवर्स कंट्री लाइक इंडिया, ताकि इतनी बड़ी कंट्री को ईजिली जो है काम करवाया जा सके, यानी कि स्मूथली मूव कर सके इसके लिए। सेंटर मतलब national level, deal with issues that concern with the entire countries such as defence, foreign affairs and national policies. तो सेंटर वाले मोस्टली जो पूरी कंट्री के लिए काम करते हैं, ठीक है, वो मेनली डिफेंस के, फॉरेन अफेयर्स और नेशनल पॉलिसीज जो हैं उनके लिए काम करेंगे। स्टेट लेवल का क्या काम होता है? Handle matters specific to state, वो अपनी स्टेट के मैटर्स को देखेंगे सिर्फ, like state infrastructure, police and public health. Local level पे क्या होगा? Deal with local needs like maintaining road, school and water supply. तो हर एक का अपने लेवल के अकॉर्डिंग काम बताया गया है, उन्हें अपने लेवल के अकॉर्डिंग काम करना है ताकि सब कुछ स्मूथली चलता रहे। नेक्स्ट ये आपका प्रोजेक्ट दिया है। Many of you will remember the lockdown that took place during COVID nineteen pandemic. Make a list of all the action that were taken at the time. क्या क्या एक्शंस लिए गए थे, कौन से टायर जो है गवर्नमेंट के उसमें इन्वॉल्व थे, and what was the role of each organ of the government, और क्या क्या उनके ऑर्गन थे जो गवर्नमेंट के, उनका काम क्या था। So during the COVID nineteen pandemic the following steps were taken. Imposing national wide nation wide lockdown to prevent the spread of the virus, कि वायरस और ना फैले तो लॉकडाउन किया गया। Setting up quarantine centres and hospital for COVID nineteen patient, COVID nineteen patient के लिए जो है क्वारंटीन सेंटर बनाए गए, हॉस्पिटल बनाए गए। Providing financial support to affect individual and businesses, जिनके भी मतलब प्रॉब्लम हुई थी, अफेक्ट हुआ था बहुत ज़्यादा, तो फाइनेंशियल सपोर्ट दिया गया। Promoting vaccination campaigns, enforcing social distancing and mask mandate, ensuring essential services like food and medical supplies were available. Now tier of government involve, अब कौन कौन से टायर्स इन्वॉल्व थे इसके अंदर? सबसे पहले आया सेंटर यानी कि national level, announce lockdown and financial aid package.
तो इसने क्या किया, सेंट्रल लेवल पे लॉकडाउन अनाउंस किया गया और सबको जो है फाइनेंशियली जो उनकी प्रॉब्लम थी उनको पैकेजेस दिए गए, कोऑर्डिनेट किया गया, नेशनल वाइड वैक्सीनेशन कैंपेन हुए एंड रेगुलेट इंटरनेशनल ट्रेवल्स, और इंटरनेशनल जो ट्रेवल्स थे उनको मोस्टली बंद कर दिया गया था एक तरह से उस टाइम के लिए। स्टेट लेवल पे क्या हुआ, manage state specific responses like setting up state hospitals, enforcing lockdown measures and distributing relief, relief supplies. तो ये स्टेट लेवल ने अपने अपने अकॉर्डिंग किया कि लॉकडाउन को देखा गया कि सही से फॉलो हो रहा है या नहीं, रिलीफ जो सप्लाईज थी वो दी गई, ठीक है, हॉस्पिटल वगैरह की फैसिलिटीज़ वहाँ पर करवाई गई। लोकल लेवल पे क्या हुआ, ensure local implementation of guidelines, जो भी गाइडलाइंस थी उनको इम्प्लीमेंट किया गया, लोकल क्वारंटाइन सेंटर्स बनाए गए, maintain essential services like sanitization, sanitization वगैरह सब किया गया। Now role of organ of government, अब रोल क्या थे, लेजिस्लेटिव असेंबली जो थी उसका क्या था, pass necessary law and amendment of COVID nineteen relief and management. इन्होंने क्या किया, सबसे पहले लॉ बनाया कोविड नाइन्टीन के लिए, लॉकडाउन बनाया, वो सब चीज़ें उन्होंने बनाई वहाँ पे। एग्जीक्यूटिव का क्या था, इम्प्लीमेंट किया लॉकडाउन को, वैक्सीनेशन को एंड रिलीफ मेजर्स, ये सब इन्होंने इम्प्लीमेंट किए। जुडिशरी ने क्या किया, ensure the government action were in line with constitutional right and deal with cases related to pandemic. उन्होंने ये देखा कि जो भी गवर्नमेंट ने चीज़ें बताई है वो सही से हो रही है या नहीं, एंड केस जो भी रिलेटेड थे पेंडेमिक से वो उन सबको उन्होंने अकॉर्डिंग टू लॉ देखा, चेक किया। अब कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर है, क्वेश्चन नंबर फाइव जो मतलब एज अ वन होगा, एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर में ही है आपके। Who was Doctor APJ Abdul Kalam and why he is called the Missile Man of India? So Doctor APJ Abdul Kalam was a renowned Indian scientist and the 11th president of India. तो साइंटिस्ट थे और इलेवेंथ प्रेसिडेंट भी थे इंडिया के। He played a crucial, uh, crucial role in the development of India's missile program. उन्होंने जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था मिसाइल प्रोग्राम जो था, स्पेस टेक्नो स्पेस टेक्नोलॉजी जो थी इंडिया की, उन दोनों में ही, जिसकी वजह से उन्हें जो है निकनेम दिया गया missile man of India. Next है what was Doctor APJ Abdul Kalam contribution to the youth of India. So Doctor Kalam was deeply passionate about education and innovation. वो बहुत मतलब ये सब चाहते थे कि ये इनोवेशन वगैरह, मतलब इंडिया की वो डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा अपना योगदान देना चाहते थे। He inspired million of young Indians by encouraging them to dream big, work hard and pursue their goals with dedication and perseverance.
तो उन्होंने बहुत सारे यूथ को जो है इंडिया के उन्हें एनकरेज किया कि बड़ा सोचो, बड़ा देखो, सपने देखो एंड उसके लिए काम करो, वर्क हार्ड, ताकि तुम उन चीज़ों को पा सको। नेक्स्ट है what are the key features of grassroot democracy. So grassroot democracy refer to a system that encourage the participation of ordinary citizen in the decision making. So grassroot democracy क्या है, जिसमें जो ऑर्डिनरी सिटीजन है उसके पार्टिसिपेशन, उसको भी बोला जाए, उसको भी एनकरेज किया जाए कि वो भी पार्टिसिपेट करे इस चीज़ में, डिसीजन मेकिंग में। It is based on the idea that decision affecting the people should involve the people themselves. क्योंकि ये इस पे बेस है कि अगर किसी डिसीजन से किसी इंसान को फ़र्क पड़ रहा है या उनकी लाइफ में कोई चेंजेस आएंगे तो कम से कम वो इंसान उस डिसीजन मेकिंग में होना चाहिए। This type of democracy allows citizen to have a say in decision, especially at the local level. और इस टाइप के जो डिसीजन होते हैं उसमें खासकर ये हम नेशनल लेवल पे नहीं कर सकते, स्टेट लेवल पे भी बहुत मुश्किल है, तो लोकल लेवल पे इस तरह की जो है डेमोक्रेसी अलाउ हो सकती है जिसमें सब सिटीजन्स का पार्टिसिपेशन हो। What is the role of elective, elected representative in democracy? So elected representative such as member of legislative assembly MLA and member of parliament MPs discuss law, problem and solution in their respective assemblies. तो वो प्रॉब्लम जो भी लॉ वगैरह है उनके सॉल्यूशन जो है उनके लिए बात करते हैं अपनी असेंबलीज में। They engage in dialogue and debate to address different opinion and make decision for the public. वो अलग-अलग, अ, टॉपिक पे जो है जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनके लिए उनके डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, एंड then जो भी उन्हें सही लगता है उसके अकॉर्डिंग वो अपना आंसर देते हैं या फिर डिसीजन लेते हैं। Next, what did Doctor APJ Abdul Kalam mean by dream is not that which you see while sleeping, it is something that does not let you sleep. So Doctor APJ Abdul Kalam ने ये क्यों कहा था कि ड्रीम वो नहीं है जो तुम सोते टाइम देखते हो, ड्रीम वो है जो तुम्हें सोने नहीं देता। इसका मतलब क्या है? So Doctor Kalam meant that true dreams are the goals and aspiration that constantly drives a person to work hard. तो डॉक्टर अब, जो अब्दुल कलाम है, एपीजे अब्दुल कलाम, उनके अकॉर्डिंग क्या था कि ड्रीम जो है एक इंसान का उसके गोल होते हैं जो उसको करंटली जो है हमेशा कॉन्स्टेंटली बोलते रहते हैं कि काम करो, काम करो, काम करो, ताकि तुम्हें वो गोल, तुम्हारा ड्रीम मिल सके। These dreams are so powerful that they keep a person motivated and awake. और ये ड्रीम्स इतने पावरफुल होते हैं कि किसी भी एक इंसान को मोटिवेटेड रख सकते हैं और हमेशा ही क्या होता है वो हम जागता रहे उस चीज़ को पाने के लिए। Working tirelessly to achieve them, और उनके लिए बहुत मेहनत करें जब तक वो मिल ना जाए।
लास्ट क्वेश्चन है, what was the significance of Doctor APJ Abdul Kalam's presidency? So although Doctor Kalam's position as the President of India was largely ceremonial, he used his time in office to inspire people, especially the youth. उन्होंने जो अपना टाइम जो भी ऑफिस में लगाया वो लोगों को इंस्पायर करने के लिए था, मोस्टली जो यूथ था उसके लिए। ही फोकस्ड ऑन एजुकेशन, उन्होंने एजुकेशन पे फोकस किया, इनोवेशन पे फोकस किया एंड सोशल कॉजेज पर, leaving a lasting impact on the nation, जिनका जो है इम्पैक्ट आज भी नेशन पर है, लोग उन्हें हमेशा से जानते हैं, उनके बारे में बातें करते हैं, मतलब वो एज अ मिसाइल मैन जो है अब तक भी लोगों के अंदर है। उन्हें सोचकर बहुत सारे बच्चों ने, बहुत सारे यूथ ने जो है एज अ साइंटिस्ट बनना सोचा था कि मैं भी इनके जैसा ही बनूंगा। सो, ये था आपका चैप्टर। अगर इसमें कोई भी डाउट है तो आप बता सकते हैं। And that's all for today and please like, share and subscribe. Thank you.